हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग ठीक होंगे। ठंड के मौसम में जो है सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली जो चीज़ है वो til ki chikki होती है, तिल गुड़ की, और जो कि बहुत ही हेल्दी होती है। ठंड के मौसम में हर किसी को जो है पसंद आती है। तो चलो बहुत ही सिंपल तरीके से हम बनाते हैं। तो चलो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, सब में पहले जो है मैंने तिल ली है, डेढ़ कटोरी भरकर मैंने तिल ली है। ये वाइट तिल है और जो दूसरी आधी कटोरी है ब्राउन तिल है मेरे पास, क्योंकि मेरे पास जो है ये पड़ी हुई थी तो मैंने ली है डेढ़ कटोरी भरकर जो है पूरी। आपके पास सिर्फ वाइट हो या सिर्फ ब्राउन हो तो कोई ऐसा ये ज़रूरी नहीं है कि ब्राउन और वाइट ही लेना, आप कोई भी एक ले सकते हो इसमें से। और उसी के साथ मैंने डेढ़ कटोरी भरकर उसी माप से जो है गुड़ लिया है और जो है एक टेबल स्पून जो है मैंने घी लिया है। और इसका माप बहुत ज़रूरी है, बराबर से आप लेना तभी आपकी परफेक्ट chikki बनेगी। और बेलन पर जो है मैंने पहले से ही घी लगा कर रखा है, क्योंकि बाद में जो है हमें गड़बड़ होती है तो टाइम नहीं मिलता है, तो इसके लिए देखिए इस पर भी मैंने जो है घी लगाया है, क्योंकि इस पर chikki मैं डालने वाली हूँ। तो ये देखिए एक कढ़ाई मैंने गैस पर रख दी है, तिल को इसके अंदर डाला है मैंने। दोनों जो डेढ़ कटोरी मैंने तिल ली थी वो तिल को मैं दो से तीन मिनट तक भून भून लूँगी। ये फूल कर जो है उड़ने लगती है ना, तब तक हमें इसे भूनना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट मैंने इसे अच्छे तरीके से भून लिया है एकदम जो है ये देख सकते हुए थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो चुका है, ज़्यादा भी हमें भूनना नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। तो मैंने उसको निकाल लिया है एक प्लेट में तिल को, और उसी जो है मैंने कढ़ाई में एक टेबलस्पून जो मैंने घी लिया था ना वो मैंने डाला है। उसी के साथ इस गुड़ डाल रही हूँ मैं, डेढ़ कटोरी जो मैंने लिया था। बस इसे हमें क्या है देखिए डालते ही ये पूरा मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है, पूरा पिघल चुका है। हमें ध्यान रहे ऐसे ही छोड़ना नहीं है, इसे चलाते रहना है, वरना ये नीचे से जल जाएगा, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो बस ऐसे ही चलाते रहूँगी पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स, पाँच से छः मिनट तक मैंने इसे अच्छे तरीके से ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसका कलर कितना चेंज हो चुका है। अब मैं इसे पानी में डालकर चेक कर रही हूँ। पानी में डालकर हमें क्या करना है, इसे निकाल कर जो है थोड़ा सा चबा कर चेक करना है। अगर ये एकदम कड़क फटाक से टूट जाता है ना, तभी हम समझेंगे कि ये रेडी है। तो ये रेडी है, अब बिल्कुल मैंने चेक किया है इसे। अगर ये नरम लगता है आपको तो आप फिर से एक मिनट के लिए भून सकते हो। अभी तो मुझे लगा है इसके साथ में तिल डाला है मैंने, इसमें तिल को जो है डालते ही ये मेल्ट होना स्टार्ट होती है। बस इसे हमें क्या करना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है और गैस की फ्लेम को जो है बंद करना है। इसे कोई और एक्स्ट्रा पकाने की ज़रूरत नहीं है, वरना ये जल जाएगा। तो ये देखिए अच्छे तरीके से मैंने इसे मिक्स कर लिया है, देख सकते हो। गैस को अब बंद कर दूंगी और इसे डाल देती हूँ मैं। तो ये देखिए मैंने ये इस तरीके का जो है मेरे पास था चॉपर, इस पर मैंने डाला है। आप प्लेट वगैरह कोई भी जो भी ले रहे हो ध्यान रखो कि उसके नीचे हमें घी या तेल लगाना बहुत ज़रूरी है। और इसे डालते ही हमें बेलन इस पर नहीं ये करना है, डालने के दो मिनट बाद हमें बेलन से ये देखिए इस तरीके से करना है, वरना ये बेलन को चिपकना स्टार्ट होती है। इसके लिए हमें क्या करना है, डालने के दो मिनट बाद ही हमें इसे शेप देना है। तो बस इसे मैं एक शेप दे रही हूँ चपटा सा और बहुत ही प्लेन कर कर छोटे जो पतली पापड़ी की तरह मैं इसे बना रही हूँ। उतना भी पतला नहीं, यानी कि मीडियम है। देखिए मैंने इसे एक शेप दिया है और ठंडा होने के लिए रख दिया था दो मिनट के लिए। मेरे से शायद दो से चार मिनट हो चुके हैं। थोड़ा सा ये लेट हो गया मुझे आने में क्योंकि मैं कुछ काम कर रही थी तो ये बस देखिए कट नहीं रही है। तो कोई डरने वाली बात नहीं, नीचे से वैसे थोड़ी गर्म ही है, फिर भी ये नहीं कट रही है, ज़्यादा कड़क होती है ना इसके लिए। देखिए इस तरीके से मैं क्या कर रही हूँ, बत्ते की मदद से जो है प्रेस कर कर के इसे कट कर रही हूँ। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर जो है थोड़ी सी नीचे से गर्म हो, अगर आपसे भी ऐसे नहीं कट रही है, कोई भी वज़नदार चीज़ लेके आप इसे शेप दे सकते हो, डरने वाली कोई बात नहीं है। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ना इसी तरीके से आप कोई भी बड़ा छोटा शेप दे सकते हो। तो बस इसी तरीके से सारी कटिंग कर लूँगी मैं chikki और इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है। एकदम हमारी जो है गुड़ और til ki chikki बनकर रेडी है। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है, बच्चों के लिए तो बहुत हेल्दी है ये। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस ठंड के मौसम में। अगर अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।